Hello and welcome to my channel Learn Mass Communication, myself Priyanka. So guys, इस वीडियो में हम NEWS STRUCTURE का टॉपिक जो है स्टार्ट करेंगे। तो न्यूज़ का जो स्ट्रक्चर होता है, न्यूज़ का जो वे ऑफ प्रेजेंटेशन होता है, उसके बारे में हम बात करेंगे। NEWS STRUCTURE जो होता है वो न्यूज़ स्टोरी जो होती है वो किस तरीके से लिखी जाती है, उसका क्या तरीका होता है लोगों के सामने प्रेजेंट करने का, अपने व्यूअर्स के सामने या फिर अपने आ, मतलब जो ये वैसे रिटर्न का होता है कि किस तरीके से प्रिंट मीडिया में हम इसकी बात करते हैं इस NEWS STRUCTURE की, कि जो आपके रीडर्स होते हैं उनके सामने आपको अपनी न्यूज़ किस फॉर्म में प्रेजेंट करनी है। तो उसके भी तीन फॉर्म्स होते हैं। दैट इज़ इन्वर्टेड पिरामिड होता है एक, उस लेवल पे लिखी जाती है, एक होता है क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर होता है और एक होता है hourglass structure. तो ये तीन स्ट्रक्चर होते हैं जिस फॉर्म में जो है आपकी न्यूज़ प्रिंट मीडिया में लिखी जाती है। तो एक एक करके हम तीनों को समझते हैं। तो इन्वर्टेड पिरामिड की बात करें तो पिरामिड तो आपको पता होगा कि किस तरीके से दिखता है, क्रो मतलब कोन की शेप में होता है वो, ट्रायंगल की शेप में, लेकिन ये उल्टा होता है। इन्वर्टेड का मतलब होता है उल्टा, तो पिरामिड जो होता है उल्टा पिरामिड उसमें होता है। तो the inverted pyramid is a structure of an inverted triangle. It is the structuring of news according to the importance of interest. The starting और the lead is broader than the conclusion. मतलब इसमें क्या होता है, जब हम इसे जो कॉनिकल और जो कोनिकल होता है ट्रायंगल का पॉइंटेड एरिया जो होता है वो स्मॉलेस्ट होता है, तो इसलिए उसको उल्टा कर दिया गया है, क्योंकि ऊपर क्या होता है ब्रॉडर एरिया होता है, तो वहाँ पर हमारी स्टार्टिंग होती है न्यूज़ की, लीड स्टोरी होती है जो इम्पोर्टेंट होता है, और नीचे आते आते कंक्लूजन तक आते आते कंटेंट जो है वो कम होता जाता है। तो ये दिखाया जाता है इसमें कि न्यूज़ को उसकी इम्पोर्टेंस उसके इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग ही फ्रेम किया जाता है। स्टार्टिंग में लीड होती है जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ होती है जो सब पढ़ना चाहते हैं, उसके बाद हल्के हल्के करके उसका जो है डिटेल्स आती हैं जो लोग कम पढ़ते हैं, फिर उसके बाद कंक्लूजन होता है। तो मेन जो मेन खबर होती है वो स्टार्टिंग में ही दे दी जाती है, तो वो होती है इन्वर्टेड पिरामिड का news structure. The most important part of the story is to put in the starting lead and the news goes downward, the least important और interesting information is put. It means कि जब स्टार्टिंग होती है, जो खबर है वो स्टार्टिंग में दे दी जाएगी, सबसे स्टार्टिंग में। उसके बाद जो होता है आपकी जो न्यूज़ है वो दूसरे में, जब हम जैसे जैसे नीचे आते चले जाएंगे उस तरीके से हमारी जो लीड है वो ख़त्म होती चली जाएगी। फिर उस जो कम इम्पोर्टेंट है या फिर लीस्ट इंटरेस्टेड रहते हैं लोग पढ़ने में, हल्के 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 जैसे जैसे हम नीचे आते जाएंगे न्यूज़ को वो लोग आ, कम कर देते हैं, इन्फॉर्मेशन को कम कर देते हैं, या फिर सिर्फ वही इन्फॉर्मेशन डाली जाती है जो इम्पोर्टेंट होती है। तो जो मेन खबर होती है वो आपकी ऊपर दी जाती है। देखिए डायग्राम है इन्वर्टेड पिरामिड का, तो स्टार्टिंग में ऊपर क्या है, लीड है। लीड मतलब होता है जो मेन स्टोरी है, जो इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, आपके फाइव डब्ल्यू वन एच जो आपका who what where when why how, ये सब आपने बता दिया, ये हो गया आपका लीड। अब आपका हो गया बॉडी। दूसरी जो बॉडी आएगी उसमें क्या आएगा कि उस टॉपिक को लेकर क्या एविडेंस मिले हैं, वो स्टोरी क्या है, उसकी कंट्रोवर्सी क्या चल रही है, उसमें आर्ग्यूमेंट क्या चल रहा है, लोग क्या बाइट दे रहे हैं, लोगों का क्या कहना है, ये सब चीज़ें बॉडी में आती हैं। और फिर जब नीचे जो टेल होती है उसमें क्या होता है, उसमें एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन डाली जाती है उस टॉपिक के बारे में, या फिर जो पत्रकार होते हैं वो अपना ही खुद का कुछ कोर्स वर्क जो है उसमें ऐड कर देते हैं नीचे का। तो मतलब जो इम्पोर्टेंट खबर होती है वो लीड में होती है। एक स्ट्रक्चर होता है पहला इन्वर्टेड पिरामिड का खबर लिखने का। जो दूसरा होता है that is chronological structure. Chronological आप समझते होंगे straight wise. In this structure of news the news is structured on the basis of time. The happenings और details of the event are kept in order of time from starting to finish. अब क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर क्या होता है कि इसमें हम आ, मतलब टाइम के अकॉर्डिंग वर्क करते हैं कि अभी जो प्रेजेंट करंट न्यूज़ है वो पुट करेंगे, उसके बाद जो नीचे आता चला जाएगा, जैसे उसके उससे कल क्या हुआ था, उससे पहले क्या हुआ था इस घटना में, या उससे पहले क्या हुआ था, तो इस तरीके से एक के बाद एक हम इस स्टोरी में स्ट्रक्चर न्यूज़ में जो है जोड़ते चले जाते हैं। तो ये होता है क्रॉनिकल क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर जो हम टाइम के अकॉर्डिंग जो है कैप्ट करते हैं। तो इसमें क्या होता है कि in first paragraph we see the earliest activity, whereas we come to the last paragraph we can see the latest activity. It means ये होता है कि जब आप फर्स्ट पैराग्राफ पढ़ते हैं तो हम देखते हैं कि अभी तक इसमें क्या हो गया है, फिर उसके बाद जब हम जैसे जैसे नीचे आते रहते हैं तो उसमें अब क्या क्या हो रहा है, क्या क्या हो चुका है, वो सब देखने को मिलता है। तो this is an specially useful way of telling stories about sequences of events rather than single event. तो ये एक तरीका होता है स्टोरी बताने का जिसमें हम जो है इवेंट्स होते हैं उनके सीक्वेंस को बताने का कि एक सिंगल हम कि अभी तक इस इवेंट में क्या कुछ घट चुका है वो सब बताने का, ये कि हम एक नॉर्मल सी बता दें कि आज क्या हुआ है, क्योंकि आज क्या हुआ है वो जो ऑलरेडी पढ़ता आ रहा है उसे तो पता चल जाएगा कि आज क्या हुआ है, लेकिन जो उस खबर के बारे में जानता ही नहीं है और वो आज पहली बार उस खबर को पढ़ रहा है तो उसे आज का तो पता चल जाएगा, लेकिन उसे ये नहीं पता होगा कि ये शुरुआत हुई कैसे थी इस इवेंट की और ये किस तरीके से ये न्यूज़ उठी थी, ट्रेंड में क्यों आई थी। तो इसलिए जो है ये क्रोनिकल क्रोनोलॉजिकल स्ट्रक्चर जो है अपनाया जाता है न्यूज़ में, ताकि एक फॉलोअप बना रहे और अगर चाहे कोई न्यूज़ रीडर है वो चाहे आज पढ़ रहा है या कल पढ़ रहा है, वो उसको हर चीज़ का न्यूज़ की स्टार्टिंग से लेकर एंड तक का फॉलोअप पता रहे। जो आपका तीसरा होता है that is hourglass structure. देखिए hourglass structure, hourglass आपको पता होगा जो पहले के टाइम में रेत जो भरी हुई बॉटल्स होती थी जिसमें टाइम देख हम टाइम का अंदाज़ा लगाते थे उससे, तो उसी को हम बोलते थे आवर ग्लास। तो इस स्ट्रक्चर में क्या होता है, ये दो स्ट्रक्चर से मिला हुआ होता है राइटिंग का। एक आवर ग्लास जो होता है ना बीच में से मतलब दो पार्ट्स में डिवाइडेड होता है और धीरे धीरे करके न्यूज़ मतलब जो रेत होता है उसके नीचे पॉइंट पॉइंट गिरता रहता है, उसी तरीके से आवर ग्लास होता है। तो this structure is somewhat a mixture of the first two structures of writing.
In this structure the most important part of the news story is put as the lead like in the inverted pyramid. अब जिस तरीके से हम इन्वर्टेड पिरामिड में सबसे ऊपर लीड रखते हैं, इसी तरीके से hourglass structure में भी हम सबसे ऊपर अपनी लीड रखते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट फाइव डब्ल्यू वन एच बताते हैं कि खबर क्या है। उसके बाद then the story is written in the chronological way. फिर इसके बाद जब स्टोरी होती है वो क्रोनोलॉजिकल वे में लिखी जाती है अकॉर्डिंग टू द टाइम, कि पहले तो हम बता देंगे खबर क्या है, उसके बाद हम बताएंगे कि अब तक इसमें क्या कुछ घट चुका है और क्या कुछ हो चुका है। फिर it takes the shape of an, मतलब ये क्या होता है, एक हाइब्रिड स्ट्रक्चर होता है न्यूज़ राइटिंग का, और ये एक hourglass का जो है शेप ले लेता है, मतलब broader in the beginning and smaller in the middle and again broader in the end. इसमें क्या होता है कि आप सबसे पहले लीड बताओगे, सबसे इंपॉर्टेंट खबर डालोगे स्टार्टिंग में, फिर बीच में क्या होगा, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लिख रहे हैं तो वो चीज़ क्या होगी कि अभी तक आप पह-, वो पुरानी चीज़ें उसमें डाली जाएंगी कि इसमें अब तक ये घट गया, फिर आप नीचे जो है जो बड़ी बातें हैं वो डाल देंगे। तो ये होता है कि hourglass structure. देखिए इसका डायग्राम है, hourglass की शेप में ही है। तो इसमें क्या है, देखिए सबसे ऊपर क्या है, मेन न्यूज़, जो आज की मेन खबर होगी वो इसमें स्ट्रक्चर में, मतलब hourglass structure में सबसे ऊपर रखी जाती है, लीड जो होता है। फिर उसके बाद बीच में जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं जो अभी तक घट चुका है वो इसमें डाले जाते हैं। तो ये इस पोर्शन पे आके थोड़ा सा क्या होता है, स्मॉल हो जाता है, यहाँ पे एरिया जो है, अ, ब्रॉड की जगह स्मॉलर हो जाता है। फिर हम दोबारा से क्या है, खबर को नरेट करना स्टार्ट करते हैं फ्रॉम द बिगनिंग। फिर उसको हम स्टार्टिंग से बताते हैं कि अब तक क्या कुछ हो चुका है। तो ये सब चीज़ें क्या होती है कि फिर से ब्रॉड होनी स्टार्ट हो जाती है, इसलिए इसे हमने hourglass structure कहा है। तो ये तीन स्ट्रक्चर होते हैं न्यूज़ के। अगर कोई भी आपका पेपर में एग्जाम में क्वेश्चन आएगा कि स्ट्रक्चर से रिलेटेड, तो आपको बस अपने माइंड में न्यूज़ के तीन स्ट्रक्चर रखने हैं राइटिंग के। यही एक तो आपका इन्वर्टेड पिरामिड, दूसरा आपका क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर और तीसरा आपका hourglass structure. ये तीन स्ट्रक्चर होते हैं और इन्हीं के बेसिस पे प्रिंट मीडिया में आपकी जो न्यूज़ है वो डिज़ाइन की जाती है, इसी बेसिस पे न्यूज़ स्क्रिप्ट लिखी जाती है इसी तरीके से। तो आई होप कि आपको जो ये वीडियो है पसंद आई होगी, और आपको पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.